कई बार क्या होता है कि हमारी पर्सनालिटी अच्छी होती है, सब चीज़ होती है, बट Breast में बहुत ज़्यादा सैगीनेस स्टार्ट हो जाती है, बहुत ज़्यादा saggy breast होती है, बट वहाँ पे हमें कोई भी परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिलता है। Hello everyone, welcome to Upasana ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। Underdeveloped breast, over size breast, sagginess, ये तो इतनी कॉमन चीज़ें हो गई हैं जो आज की यंग जनरेशन ने फेस करी है। मतलब इसके there are so many factor जो इस चीज़ को लेकर रिस्पॉन्सिबल है। हार्मोनल इशू है, ओवरवेट है, इमीडिएट वेट रिडक्शन है, या कई बार ओवर ब्रेस्ट फीडिंग है, आफ्टर डिलीवरी है। मतलब हम कभी भी एक पर्टिकुलर फैक्टर को इसका कॉज नहीं मान सकते। बट आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके सॉल्यूशन की कि कैसे हम इस पे वर्क कर सकते हैं। एक मेरी रेमेडी जो है वो सबसे फेमस है, मतलब उससे इतने लोगों को इतना पॉजिटिव रिजल्ट मिला है और उसे मैं हर Breast की रेमेडी में बताती हूँ। हर Breast की रेमेडी में भी सबसे पहले आपको ये चीज करनी है। आपको क्या करना है, जो राशन वाले चावल आते हैं, दो चम्मच चावल लेने हैं, उसमें पानी मिलाना है लगभग चार पांच चम्मच, उसको भिगो के रख दो ओवरनाइट और सुबह उठ के पीरियड्स के फर्स्ट डे से, जब भी आपको महीना शुरू होता है और फिफ्थ डे तक नाक में इस तरह से लेके दो दो ड्रॉप्स जो है उस पानी के डालने हैं पांच दिन, जितने दिन भी आपको पीरियड्स रहते हैं, ठीक है। लेकिन इसके साथ में आज आपको मैं बताने वाली हूँ तीन ऐसी चीजें जो आपको डेली रूटीन में ऐड करनी है एक टोन्ड Breast के लिए, Breast tightening के लिए या Breast के साइज को बढ़ाने के लिए। मतलब ये सब पे वर्क करने वाली है। जो पहले मैंने राइस का वाटर बताया, बस आप राइस में ही उसे रहने दो, फ्रिज में स्टोर कर लो और डेली सुबह शाम आपको दो दो ड्रॉप्स नाक में डालने हैं पांच दिन के लिए, ठीक है। कुछ लोगों में अगर सेवन डेज पीरियड्स रह रहे हैं तो वो सेवन डे उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। एरंड का तेल, वातशामक, कैस्टर ऑयल, ठीक है। जब भी पुराने टाइम में ना प्रसूता, जो प्रेग्नेंट लेडीज होती थी जिनको बच्चे हो जाते थे, तो क्या करते थे कि एरंड के पत्तों को लाके ना उनके दरवाजे के बाहर टांग दिया जाता था, मतलब उसे शुभ माना जाता था। उसके साथ दो तीन और लीव्स होते थे। एरंड जो है वातशामक है, कहीं भी दर्द होती है, आज भी बहुत सारे गांव ऐसे हैं, बहुत सारी ट्राइब ऐसी है जो उसका पेस्ट लगाती है। तो आपको क्या करना है, क्योंकि यार हर किसी के लिए एरंड के पत्तों का अवेलेबल होना मुश्किल है, वो नहीं हो सकता, तो सिंपल है, आपको लेना है कैस्टर ऑयल, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि ऑयल को डायरेक्टली कभी भी हीट नहीं करते हैं, उसके गुण प्रॉपर्टीज खत्म हो जाती हैं। आपको क्या करना है, सिंपल एक चम्मच या कड़छी लेनी है, उसको करना है आपको गैस पे गरम, गैस बंद कर दो, उसमें आप डालो कैस्टर ऑयल। लेने के बाद आपको Breast पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मसाज करना है। जैसे कि ये Breast है, अच्छे से एक टोन Breast के लिए, क्योंकि Breast की टोनिंग होना इंपॉर्टेंट है। मसल जो वीक हो गए हैं जिसकी वजह से Breast लटकना स्टार्ट कर देती है, मसल्स को टाइट करने के लिए जेंटल मसाज होना इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आपको फोर्सफुली, ठीक है, अच्छे से आप मसाज करो डेली। उसके बाद आपको क्या करना है, दो चीजें इसमें और ऐड करनी है। सबसे पहले नहाते टाइम और सोने से पहले कैस्टर ऑयल लेके नाभि में अच्छे से लगाना है और मसाज करनी है।
ठीक है। सेकेंड स्टेप हो गया Breast पे करनी है। थर्ड मैंने राइस वाटर बता दिया, लेकिन हमारी बॉडी में एक ऐसा मर्म है जो हमारी Breast की ग्रोथ को बूस्ट करता है। और आपको क्या करना है, बहुत सिंपल है, आपने ऐसे अपने दिल पे हाथ रखना है इस एरिया में। जैसे जनरली क्या होता है, जो कार्डिक नोच होती है यहाँ पे हमें धड़कन महसूस होती है, या फिर ज्यादा यहाँ पे जो हमारा ये वाला पोर्शन है जहाँ पे कार्डिक नोच है, या आप लगा लीजिए जो क्लीवेज का बिल्कुल एंड है या रिब्स का एंड, यहाँ पे इस एरिया पे लेके आपको तीन बार प्रेशर देना है। वन टू थ्री, बिल्कुल हल्के हाथों से, one two three, one two three, एक बार प्रेशर दे दिया। उसके बाद जहां पे हमारे यहाँ पे Breast की एंडिंग होती है, यानी कि हमारा ये आर्म पिट जो ये एरिया है, और यहाँ पे इस जगह पे वन टू थ्री, सिमिलर इस साइड वन टू थ्री। उसके बाद क्या करना है, इस तरह से क्रॉस बना लो ऑल्टरनेट, जैसे अंडर आर्म है इसके नीचे पे। अब ये स्टार्टिंग वाला पोर्शन यानी वन टू थ्री, फिर इधर वन टू थ्री, उसके बाद सेंटर पोर्शन पे वन टू थ्री। ये वो पॉइंट्स हैं जो प्रेशर को मेंटेन करके हमारी बॉडी को टोन अप करने में हेल्प करेंगे और अपर बॉडी की प्रॉपर शेप लेने में हेल्प करेंगे। क्योंकि यार बहुत छोटी छोटी बच्चियां हैं जो ये इशू फेस कर रही हैं, समझ नहीं आ रहा है किस वजह से, पर Breast में बहुत ज्यादा सेगिनेस है, ठीक है, इस वजह से जो है उनको बहुत ज्यादा इशू फेस करना पड़ता है। तो जो आज की मैंने रेमेडी बताई है ये बहुत ही डिफरेंट और अमेजिंग होने वाली है Breast tightening में। बस मसाज करने का वे अलग है, जिनको टाइटनिंग चाहिए वो जेंटल मसाज करेंगे, जिनको Breast के साइज को बढ़ाना है, ठीक है, वो साइज क्यों नहीं बढ़ा, क्योंकि एलिमिनेशन है, वात डोमिनेंट है, हमें एलिमिनेट करना है, तो वहां पे आप जो है हार्ड मसाज करेंगे तो आपको अपने आप डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया, चैनल को SUBSCRIBE करना है, वीडियो को लाइक करना है, प्यारा सा कमेंट करना है। अब बात करेंगे डाइट की, लेकिन डाइट से पहले कोई भी रेमेडी आप परफॉर्म करें जो मैंने बताई है, कम से कम छह महीने आपको रेगुलर फॉलो करना है for a very amazing result. Along with therapy या remedy you can start a treatment for breast enlargement along with saggy breast, ठीक है, या breast tightening. लेकिन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट जो है वो आयुर्वेदिक है, लेकिन ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट जो है वो vary from person to person, around six month तो मिनिमम आप मान के चलिए, उससे ऊपर कितना भी टाइम आप ले सकते हैं, कम तो नहीं लगेगा, ठीक है, इतना टाइम आपको रिजल्ट दिखने में लगेगा। और ये चीज को ना माइंड में सोचना नहीं है छह महीने बोल दिया डॉक्टर ने, क्योंकि आप सोचिए कि आपकी एज पच्चीस साल होगी, चौबीस साल, तीस साल, अभी तक अगर इतने सालों में ग्रोथ नहीं हुई तो हार्मोन्स को स्टेबल होने में टाइम लगेगा, मेमोरी ग्लैंड्स की डेवलपमेंट होने में टाइम लगेगा।
अब बात करते हैं आहार, क्योंकि विहार ये सब चीज़ें तो कर ली, डाइट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको लेनी है ओमेगा थ्री रिच फूड, जिसमें आप फ्लैक्स सीड ले सकते हैं, चिया सीड्स ले सकते हैं। ये वेट रिड्यूस नहीं करेंगे, हेल्प करेंगे वहाँ पे ग्रोथ में, ठीक है। या फिर सबसे बेस्ट है जैसे कि ओमेगा थ्री रिच तो नहीं, लेकिन सौंफ, सौंफ का पानी Breast के साइज इंक्रीज करने में बहुत अच्छा वर्क करता है, ठीक है, वात को एलिमिनेट करता है, it act as a diuretic भी करता है, बट मोड ऑफ एक्शन हर किसी की बॉडी में डिफरेंट है। तो आपको क्या करना है, आधा चम्मच जो छोटी वाली हरी सौंफ होती है एक गिलास पानी में सोक करना है, सुबह उठ के छान के इसे पी लीजिए। जरूरी नहीं है खाली पेट लेना है, like once in a day आपको लेना है, कभी भी आप ले सकते हैं। तो ये दिनचर्या आप फॉलो करना स्टार्ट करें, आपको अपने आप चेंजेस दिखेंगे। लेकिन आप एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि हम कभी भी कोई भी ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, हमें पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हम डॉक्टर बदलते रहेंगे, सिमिलर वे में हम रेमेडीज बदलते रहेंगे, हमें पता ही नहीं चलेगा कि किस चीज़ का रिजल्ट है, किस चीज़ का नहीं है, क्योंकि हर चीज़ को वक्त लगता है। जैसे हम बच्चे से बड़े होते हैं, सिमिलर वे हमारी बॉडी की ग्रोथ है, या हमारी कोई भी बीमारी जैसे धीरे धीरे करके आती है, उसे जाने में भी उतना वक्त लगता है। लास्ट जो मुझे पता है सबसे कॉमन क्वेश्चन आने वाला है, मैम जो राइस वाटर हमने डाला अगर वो खत्म हो जाए क्या करना है? वैसे तो यार खत्म ही नहीं होगा, सिर्फ दो ड्रॉप्स यूज करने हैं। आपने बस एक वो फ्रीक्वेंसी ले लो कि आप जो है दो चम्मच आपने राशन वाले चावल डालने हैं, उसमें आपको कम से कम जो है इतना पानी डालना है, लगभग फिफ्टी एम एल के अप्रॉक्स, बस। उसके बाद आपका वो पाँच दिन सात दिन आराम से निकल जाएंगे। और इन केस किसी का खत्म हो जाए तो आप उसमें दोबारा से रिफिल कर दो और उस पानी को आप यूज कर लो। मिनिमम उसमें चार घंटे वो सोक रहना चाहिए। तो मुझे लगता है कि इससे बेस्ट कोई चीज़ नहीं हो सकती। और ऐसा नहीं Breast को लेके आपको कोई भी समस्या है, migraine, depression, stress, melasma, pigmentation, joint pain, P C O D, sciatica, spondylitis, आपके बच्चों में कोई भी बीमारी है, जैसे बच्चों में अस्थमा is very common, छोटे छोटे बच्चों को पंप देते हैं, वाइट डिस्चार्ज, वेजाइनल इन्फेक्शन, तो आप बेफिक्र होकर हमसे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो अच्छी लगी हो, रेमेडी अच्छी लगी हो। बस एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप कोई भी रेमेडी परफॉर्म करते हैं प्लीज़ उसका फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें, मुझे भी पता चले कि मेरे एफर्ट आप लोगों तक पहुंच भी पा रहे हैं, आप उसे अप्लाई कर रहे हैं या नहीं। आप लोगों ने Upasana ki Duniya यानी कि मुझे बहुत सारा प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से प्यार देते रहें। Upasana ki Duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।